अगर चेहरे पे Pigmentation है, हाइपर Pigmentation है, चेहरे पे डार्क स्पॉट्स हैं और स्किन ग्लोई नहीं है, तो इन सभी चीज़ों को एकदम जड़ से ख़त्म करने वाली आज मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों। ये आपके चेहरे से Pigmentation को हटाएगी, आपके चेहरे में ग्लो लेके आएगी, शाइन लेके आएगी और जो भी मैंने इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड करे हैं दोस्तों वो सब बेहतरीन इंग्रेडिएंट्स है आपके चेहरे के लिए। अगर आपको इनमें से कोई भी इशू नहीं है चेहरे पे, आप अपने चेहरे पे ग्लो लेके आना चाहते हैं, शाइन लेके आना चाहते हैं, तो भी आप इस रेमेडी को अपने चेहरे पे अप्लाई कर सकते हैं। तो देख लेते हैं कि किस तरीके से इस रेमेडी को बनाना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए दोस्तों एक चम्मच के करीबन दही। दही आपको पता है चेहरे के कालेपन को हटाने के लिए, Pigmentation के लिए बहुत ही कमाल का इंग्रेडिएंट्स है। ये लैक्टिक एसिड से भरपूर पाया जाता है। उसके बाद आपको चाहिए दोस्तों मसूर दाल का पाउडर। मसूर दाल ले लेनी है आपको, उसको ग्राइंडर में पीस लेना है और पाउडर बनके बिल्कुल रेडी हो जाता है। मसूर दाल का प्रोडक्ट स्किन ब्राइटनिंग के लिए बहुत ही कमाल का इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों। Pigmentation को दूर करने के लिए, डार्क स्पॉट्स को दूर करने के लिए, स्किन को ग्लोई बनाने के लिए तो बहुत ही कमाल का है। एक चम्मच आपको ले लेना है यहाँ पे मसूर दाल का पाउडर। उसके बाद आपको क्या करना है, आधा टमाटर लेना है। टमाटर लैक्टिक एसिड से भरपूर होता है, चेहरे को ग्लोई बनाने के लिए, सनटैन को रिमूव करने के लिए तो कमाल का इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों। जैसे आपको पता है समर आ रहा है तो हमारा चेहरा काफ़ी ज़्यादा उसमें दाग धब्बे हो जाते हैं, सनटैन से हमारी स्किन पूरी ब्लैक हो जाती है, उसके लिए तो बहुत ही अमेजिंग काम करता है ये। तो आपको आधा टमाटर ले लेना है, इसका जो रस है वो निकाल लीजिए, बाद में जितना भी पल्प है बाहर का उसको आप ग्रेट कर लीजिए। ये चेहरे की डेड स्किन को हटाता है, डलनेस को हटाता है और बहुत ही अच्छा एक्सफोलिएशन का काम भी करता है। तो हमने ले लिया है आधा टमाटर। अब आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करना है दोस्तों। ज़रा सा लेमन जूस ऐड करेंगे अब आधा चम्मच के करीबन। सिट्रिक एसिड से भरपूर होता है, चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने के लिए हेल्प करता है। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही कमाल का पैक है दोस्तों ये, मतलब इसके जो रिज़ल्ट है ना बहुत ही वाव वाले रिज़ल्ट होने वाले हैं इसके। तो आपको करना कैसा है, इसे लगाना कैसा है, सबसे पहले आप अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लीजिए, क्लीन कर लीजिए, तो जितने भी दाग धब्बे आपके चेहरे पे हैं वो धीरे धीरे ख़त्म होते जाएंगे। तो बस इस पैक को अपने चेहरे पे लगाइए दोस्तों, और लगाने के बाद आपको क्या करना है, अच्छे से इससे पाँच मिनट मसाज करनी है अपने चेहरे पे। Pigmentation वालों के लिए तो ये बहुत ही कमाल का पैक होने वाला है दोस्तों। आपके चेहरे पे झाइयाँ, हाइपर Pigmentation, डार्क स्पॉट्स, उसको रिमूव करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल ये पैक है। जितने भी इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर मैंने ऐड करे हैं दोस्तों, वो सारे इंग्रेडिएंट्स चेहरे से दाग धब्बों को हटाने के लिए बहुत ही कमाल के रिजल्ट देते हैं दोस्तों। तो अच्छे से जब आप स्क्रबिंग करेंगे पाँच मिनट तक, तो पाँच मिनट स्क्रबिंग करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो बचा हुआ पैक है उसकी एक लेयर अपने पूरे चेहरे पे लगा देनी है, इसके ऊपर ही आपको लगाना है। उसके बाद 15 मिनट्स के लिए इस पैक को आपको ऐसे ही छोड़ देना है और 15 मिनट बाद आप इसे पूरे चेहरे से हटा देंगे। तो आप हटाने के बाद खुद ही रिज़ल्ट देख सकते हैं कितना ग्लोइंग और कमाल का रिज़ल्ट इससे बाहर निकल के आ रहा है दोस्तों। तो पूरी तरीके से पहले मैं स्पून से हटा रही हूँ क्योंकि फिर इससे कपड़े गंदे नहीं होते। तो देन उसके बाद मैं अपने फेस को वॉश करूँगी दोस्तों। पहले ही बता दूं, अगर आपके चेहरे पे Pigmentation का इशू है दोस्तों तो आप इसे डेली लगाएंगे, बट स्क्रबिंग आपको सिर्फ दो बार करनी है हफ्ते में, और हफ्ते में डेली आप इस पैक को लगाइए। स्क्रबिंग सिर्फ दो बार करनी है। नॉर्मली तौर पे ये पैक लगाना है पूरे चेहरे पे, स्क्रब नहीं करना है। स्क्रब सिर्फ हफ्ते में दो बार करेंगे। वैसे नॉर्मल अगर डार्क स्पॉट्स है तो इसे आप हफ्ते में तीन बार इस पैक को अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने चेहरे को कर लिया है दोस्तों वॉश, और मतलब मुझे खुद अपनी स्किन ऐसे लग रही है ना कि इसमें कोई भी धब्बा नहीं है मेरे चेहरे पे। तो आप बिलीव नहीं करेंगे, धीरे धीरे जब आप इसे यूज़ करेंगे तो सारी डलनेस, डार्कनेस आपके चेहरे से उड़ जाएगी दोस्तों। तो I hope दोस्तों आज की ये रेमेडी आपको मेरी ज़रूर पसंद आई होगी। तो पसंद आई होगी तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आज की ये रेमेडी आपको कैसी लगी।